Aaj Ki Hmare is video ka topic hai ki 3 Phase ki motor ko Ham Single Phase par kaise chalayen. Doston आज हम बात करने वाले हैं कि हमारी जो 3 Phase की मोटर है हम उसको Single Phase पर किस तरीके से रन करवाएं। Single Phase का मतलब दोस्तों हमारा यह हो गया कि हमें उस मोटर को एक Phase और एक न्यूट्रल से उस मोटर को हमें चलाना है। दोस्तों इसके अंदर मैं आपको एक चीज़ ये भी बताना चाहता हूँ, अगर आपको इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में ये क्वेश्चन अगर आपसे दोस्तों सीधा पूछा जाए कि how to run 3 phase motor with a single phase supply, तो आपको इसके अंदर यस बोलना है कि हाँ हम 3 Phase की मोटर को Single Phase की सप्लाई पर चला सकते हैं। अब दोस्तों इसके अंदर बात आती है कि हम इसको कैसे चलाएं। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों हमारा ये रहेगा, और साथ ही साथ दोस्तों हमारे कुछ क्वेश्चन भी बनते हैं इसके अंदर कि हमें इसको कैसे चलाना है और साथ ही साथ हम इसे कनेक्शन किस तरीके से करेंगे, और इसके अलावा भी क्या हमारी जो मोटर है उसकी एफिशिएंसी जो है क्या उसके ऊपर कोई फ़र्क पड़ेगा। तो इस तरीके से दोस्तों हमारे को कुछ क्वेश्चन है तो हम उनको अच्छे तरीके से क्लियर करेंगे। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है कि हम इसे कैसे चलाएँ। अब दोस्तों इसको चलाने के लिए हमें किस तरीके से हम इसे चलाएँ, तो दोस्तों हम इसको चलाने के लिए हम क्या करेंगे कि हम एक कैपेसिटर का यूज़ करेंगे। दोस्तों हम कैपेसिटर के यूज़ से ही हम Single Phase की सप्लाई से 3 Phase की मोटर को हम चला सकते हैं, क्योंकि कैपेसिटर एक ऐसी चीज़ है जो 90 डिग्री के फेस एंगल को बनाता है। जो कैपेसिटर है दोस्तों हमारे, वो क्या करता है कि 90 डिग्री का जो फेस एंगल है उसे बनाता है, और साथ ही साथ वो मोटर के अंदर क्या करेगा कि रोटेटेड मैग्नेटिक जो फील्ड होता है हमारा उसको वो क्या करेगा, जनरेट करेगा। तो इस तरीके से दोस्तों हमारी जो मोटर है वो कैपेसिटर की सहायता से Single Phase की सप्लाई से 3 Phase की जो मोटर है वो रन हो जाएगी, वो हमारी इस तरीके से चलने लगेगी। अब दोस्तों बात आती है हम मोटर को कैसे चलाएं। दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सी बड़ी इंडस्ट्रियल कंपनी होती है तो उन सबके अंदर मोटर को दो तरीके से चलाया जाता है, या तो चलाएंगे तो स्टार में या चलाएंगे इसको डेल्टा में। जैसे दोस्तों आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे दो मोटर की नेम प्लेट बनाई है। हम इसमें एक तरफ तो करेंगे इसमें डेल्टा कनेक्शन और दोस्तों एक तरफ करेंगे हम इसमें स्टार कनेक्शन। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं कि हम इसमें डेल्टा कनेक्शन किस तरीके से करेंगे कैपेसिटर की सहायता से, और इसमें स्टार जो कनेक्शन करेंगे वो कैपेसिटर की सहायता से हम कैसे करेंगे कि हमारे Single Phase की सप्लाई पर ये जो 3 Phase का मोटर है वो अच्छे तरीके से चल जाए। तो दोस्तों हम इसमें कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना होगा कि आपने देखा होगा कि हमारी मोटर के अंदर 6 कॉइल होती है, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि हमारी मोटर के अंदर 3 कॉइल होती है। एक हम क्या करेंगे यहाँ पे इसको शॉर्ट कर देंगे, एक स्ट्रिप लेकर इन तीनों पॉइंटों को दोस्तों हम क्या करेंगे आपस में इसको शॉर्ट कर देंगे। शॉर्ट करने पर क्या होगा कि हमें कैपेसिटर लेंगे, इसके एक पॉइंट के ऊपर दोस्तों कैपेसिटर का वायर यहाँ लगा देंगे और एक पॉइंट पर कैपेसिटर का वायर यहाँ लगा देंगे। अब दोस्तों ये जो बचा हुआ पॉइंट है हम इसके अंदर क्या करेंगे, यहाँ पर देंगे दोस्तों न्यूट्रल सप्लाई और कैपेसिटर के एक पॉइंट पर देंगे हम फेस। अब दोस्तों इस तरीके से क्या है जो हमारी मोटर है वो रन करना शुरू हो जाएगी। जो मोटर चलेगी दोस्तों हमारे वो घड़ी की दिशा में चलेगी। घड़ी की दिशा का मतलब ये हो गया यानी कि क्लॉकवाइज चलेगी। क्लॉकवाइज का मतलब है कि सीधी दिशा में हमारी जो मोटर है वो रन करना स्टार्ट कर देगी। तो दोस्तों इस तरीके से क्या है कि डेल्टा के कनेक्शन किए जाते हैं हमारे कैपेसिटर में जो Single Phase की सप्लाई से 3 Phase की मोटर को चलाता है। अब दोस्तों हम स्टार कनेक्शन की बात करें तो हम एक स्ट्रिप लेंगे, इन तीनों पॉइंट को दोस्तों हम क्या करेंगे आपस में शॉर्ट कर देंगे। वही प्रोसेस जो हमने डेल्टा में किया वही प्रोसेस हम स्टार में करेंगे। सेम कनेक्शन इस तरीके से दोस्तों हम कर देंगे। ये जो पॉइंट बचा हुआ है हम इसके अंदर यहाँ पर न्यूट्रल दे देंगे और कैपेसिटर के एक पॉइंट पर हम क्या देंगे दोस्तों, फेस को, फेस के वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरीके से हमारी जो मोटर है वो उल्टी दिशा में घूमना स्टार्ट कर देगी। उल्टी दिशा का मतलब दोस्तों हमारा यही होता है कि एक एंटी क्लॉकवाइज के तरीके से हमारी जो मोटर है वो घूमना स्टार्ट कर देगी। अब दोस्तों हमारी अगली बात आती है कि हमने जो इस मोटर में जो कनेक्शन किए हैं, क्या हमारी मोटर के ऊपर ही जिसकी एफिशिएंसी है क्या उसके ऊपर कोई इफेक्ट पड़ेगा। अब दोस्तों उसका इफेक्ट पड़ने का सीधा सा कारण यही है कि आपको उस समय ध्यान रखना है कि आपकी जो मोटर का लोड है, फुल लोड करंट जो है वो आपको कितना है। अगर मान लो दोस्तों हमारी मोटर का फुल लोड जो करंट है वो हमारे 9 एम्पेयर के आसपास में इसका फुल लोड करंट है। अगर आप इसको 10 एम्पेयर के आसपास में दोस्तों करंट देते हो तो क्या होगा कि हमारी मोटर की जो एफिशिएंसी है वो एक समय पर धीरे धीरे ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगी और धीरे धीरे मोटर क्या है कि ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों अगर हम कोशिश यही करें कि आपने देखा होगा इतने भी इलेक्ट्रिकल के इक्विपमेंट सबकी रेटिंग सब पे अलग अलग फिक्स लिखी हुई आती है। अगर हम उन्हें रेटिंग के अनुसार अगर हम इनको चलाते हैं तो ये हमारे लॉन्ग टाइम तक चलते हैं। तो अगर हम इसको, अगर आपने देखा कि मैं इसको 9 एम्पेयर की जगह मैं 10 एम्पेयर दूंगा तो इसकी जो एफिशिएंसी है दोस्तों हमारे वो एक समय पर ख़राब हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट के तौर पर अगर आप देखना चाहो तो आप ये चीज़ें देख सकते हो। तो आप इस तरीके से इसमें देख सकते हो। अगर दोस्तों हम बात करें कि हमें कैपेसिटर कितने माइक्रो फेराडे का यूज़ करना चाहिए, जो हमारे कैपेसिटर की यूनिट आती है वो हमारे क्या है कि माइक्रो फेराडे के अंदर आती है। दोस्तों माइक्रो फेराडे सत्तर माइक्रो फेराडे का जो कैपेसिटर है हम उसकी सहायता से हम इस मोटर को रन करा सकते हैं। 3 Phase की मोटर को Single Phase की Supply पर हम चला सकते हैं। अब दोस्तों इसके अंदर बात आती है कि अगर मान लो हमारे पास 2 किलोवाट की मोटर है तो 2 किलोवाट की मोटर के लिए हम क्या करेंगे, सत्तर इंटू दो करके हम इसको 140 यानी कि 140 माइक्रो फेराडे का हम कैपेसिटर यूज़ करके 3 Phase की मोटर को हम Single Phase की Supply पर चला सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से हम इस मोटर को, 3 Phase की मोटर को Single Phase की Supply पर चला सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो काफ़ी बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं हम अगली वीडियो के अंदर।